नमस्कार, मैं Amrendra Tiwari all time public India पर आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, कोरोना के केसेस में लगातार बढ़ोतरी हो रही है और जिस तरीके से हम दूसरी लहर की बात कर रहे हैं, अपने आप में काफ़ी तेज खतरनाक रूप जो है JHARKHAND के अंदर ले चुका है। अगर हम बात करें दोस्तों हाईकोर्ट की, तो हाईकोर्ट ने राज्य में हेल्थ इमरजेंसी जैसे शब्द का इस्तेमाल करते हुए कड़ी फटकार जो है सरकार को लगाई है और कहीं ना कहीं सिविल सर्जन को ये कहा है कि ऐसे समय में जब ठीक से जांच रिपोर्ट्स ठीक समय पर नहीं मिल पा रहा है तो कोरोना संक्रमण जो है वो कैसे रोकेंगे। सवाल लाख टके का है, सवाल बहुत बड़ा है कि जब वेटिंग पेंडिंग रिजल्ट्स हों तो फिर आपके तमाम दावे, तमाम वादे सचिव साहब हों या फिर सरकार के स्वास्थ्य मंत्री हों या फिर हॉस्पिटल प्रबंधन हो। जिस तरीके से रिम्स के निदेशक साहब जब आए थे तो उन्होंने, उनका मैं, मैंने बयान सुना था, उन्होंने कहा था कि हम इसको एम्स से भी बढ़िया बना देंगे। <clears throat> पूरे JHARKHAND की जनता ने उनका बयान सुना था, बहुत बढ़िया बना रहे हैं। खास करके जब हाईकोर्ट को हेल्थ इमरजेंसी जैसे शब्दों का इस्तेमाल करना पड़ रहा है और हाईकोर्ट ने सरकार को कहा है कि इंतजाम जो है वो काफ़ी नहीं है, इसको हल्के में नहीं लिया जा सकता है। साथ ही जांच रिपोर्ट एक सप्ताह में मिल रही है, काफ़ी विलंब से जांच रिपोर्ट मिलती है, जिसके कारण संक्रमण के केसेस में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। वहीं दूसरी साइड JHARKHAND के अंदर निजी अस्पतालों को 50% सीटें जो है रिजर्व करने की बात JHARKHAND की सरकार ने कहा है। दोस्तों, केंद्र से वेंटिलेटर 1500 वेंटिलेटर की मांग JHARKHAND ने की, क्योंकि एक अनुमान के मुताबिक अप्रैल के लास्ट तक पैंतीस हजार एक्टिव केसेस होंगे और इनमें से लगभग 40% केसेस अकेले रांची के होंगे और तब रांची में वेंटिलेटर हो या फिर ऑक्सीजन युक्त बेड या फिर आईसीयू, अलग-अलग बेड्स की जरूरत पड़ेगी। एक साल में बहुत कुछ JHARKHAND चाहता तो सुधार सकता था, लेकिन JHARKHAND में सुधार एक साल में नहीं हुआ। अब आइए हम आपको बताते हैं कि किस तरीके से कोरोना संक्रमण जब बढ़ रहा है, ऐसे समय में <clears throat> ये सवाल उठ रहा है कि जब दूसरे राज्य जिस पर्टिकुलर जिले से संक्रमण के केसेस में बढ़ोतरी हो रही है, उन पर्टिकुलर जिले में आंशिक रूप से वीकेंड लॉकडाउन हो या फिर कहीं-कहीं कम अवधि का लॉकडाउन कोरोना संक्रमण की चेन को तोड़ने के लिए लगा रहे हैं, तो क्या JHARKHAND भी पूर्वी सिंहभूम और रांची में इस तरह का लॉकडाउन लगा सकता है? तो देखिए, बिल्कुल रांची और खास करके पूर्वी सिंहभूम में इस तरह की चीजें हो सकती है, लेकिन वो तब होगी जब संक्रमण जो है आउट ऑफ कंट्रोल हो जाए। मुझे लगता है अप्रैल के बाद जो है हालातों की समीक्षा राज्य सरकार जो है एक बार बड़े स्तर पर करेगी। दो मई के बाद मुझे लगता है क्योंकि चुनाव भी अभी तो सरकार थोड़ी चुनाव में व्यस्त है, चुनाव की वोटिंग हो जाने दीजिए, रिजल्ट आ जाने दीजिए, मुझे लगता है, क्योंकि आप देख रहे हैं ना चुनावी राज्यों में कोरोना का कोई असर ही नहीं दिख रहा है, ना वहाँ ठीक से जांच हो पा रही है, तमाम नेता मस्त हैं, कोई दिक्कत नहीं है, रैलियों में बिना मास्क, और नेताजी लोग तो वैसे भी मा, मास्क कम ही भाषण देते समय पहनते हैं, उनका चेहरा जो है कैमरा कैप्चर नहीं कर पाएगा, तो ये सारी चीज़ें जो है हो सकता है कि उनके मन में चलती हो, लेकिन मैं तमाम जो भी झारखंड की जनता इस वक्त इस पशुपेश में खास करके जो बाहर काम कर रहे हैं लोग, रेलवे की तरफ से जो बातें कही गई है वो उनको बता दूं, ट्रेन नहीं चलने को लेकर अफवाहें फैल रही है, लोग बाहर लॉकडाउन के डर से वापस अपने राज्य आना चाह रहे हैं, प्रवासियों का जत्था एक तरीके से कह सकते हैं, लेकिन इस तरह की इस तरह की चीज़ें जो है लॉन्ग टर्म पे इस बार लॉकडाउन जो है नहीं लग, लगाया जा सकता है मुझे लगता है। तो इसके बारे में कंफ्यूजन जो है बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और दूसरी साइड जो है वैक्सीनेशन प्रोग्राम में एक चीज़ तो स्पष्ट हो गया कि अब ज़्यादा वैक्सीन्स जो है झारखंड को मिल सकेगी, क्योंकि नए वैक्सीन्स को मंजूरी लगातार भारत सरकार की तरफ से दी जा रही है। अलग अलग कंपनियों की वैक्सीन्स जब झारखंड पहुंचेगी तो कहीं ना कहीं वैक्सीनेशन प्रोग्राम में तेज़ी तो ज़रूर देखने को मिलेगी। संक्रमण के केसेस की बात करें दोस्तों तो लगातार संक्रमण के केसेस जो है बढ़ रहे हैं और मैंने आपको पहले भी बताया है कि अगर आप तुलनात्मक अध्ययन करें मार्च और अप्रैल में तो आपको साफ अंतर जो है वो दिखाई देगा किस तरीके से कोरोना संक्रमण जो है यहाँ पर अप्रैल महीने में बढ़ रहा है, इसमें कोई कोई अतिशयोक्ति नहीं है। दोस्तों दूसरी लहर में एक चीज़ देखने को मिल रही है जो तमाम विशेषज्ञ बता रहे हैं कि इसमें वायरस जो है वो ज़्यादा पावरफुल, कहीं ना कहीं ज़्यादा वायरल लोड उसको कहा जा सकता है, उस तरीके से दिख रहा है और उसकी सीटी वैल्यू जब हो रही है तो साफ अंतर दिख रहा है। ऐसे में सवाल यह उठता है कि क्या पिछले दिनों के सबक, हालांकि एक चीज़ तो साफ है कि लॉकडाउन जब पिछली बार हुआ था उस समय हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर ओवरऑल उतना था नहीं, स्वास्थ्य व्यवस्था में काफ़ी दिक्कतें थी। आज आज जिस तरीके से झारखंड ने काफ़ी प्रयास किया था, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं फिर लेकिन पोल खोल रहा है हाईकोर्ट का बयान, और हाईकोर्ट का बयान क्या पूरी राज्य की जनता इस वक्त त्राहिमाम त्राहिमाम कर रही है। और लगातार जिस तरीके से स्वास्थ्य विभाग का हाल है, सबसे मुश्किल परिस्थिति है पेंडिंग रिजल्ट्स। अब सोचिए जरा कि कोई व्यक्ति जाकर कोरोना पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, ये तो वो जानता नहीं, जाकर जांच कराता है, उसकी रिपोर्ट्स जो है अगर काफ़ी दिनों के बाद आती है, मान लीजिए कि चार से पाँच दिनों के बाद आती है और वो सुपर स्प्रेडर बन के घूम रहा है, मान लीजिए पॉजिटिव ही आ गया और इस बीच वो कहीं बाजार गया, कहीं और गया, तो ऐसे स्थिति में काफ़ी दिक्कतों का सामना जो है वो करना पड़ता है। तो अमूमन ये देखने को मिलता है। दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूं कि क्या होगा अगर केसेस जो हैं जरूरत से ज़्यादा राइज करेंगे तो वैसी स्थिति में क्या होगा। देखिए, दो ऐसे ज़िले हैं Jharkhand में जो मुझे लगता है कि पहले जब कोरोना केसेस निकल कर आए थे उस वक्त भी इन दो ज़िलों में अच्छा खासा केस निकल कर सामने आ रहा था। हालांकि धीरे-धीरे केसेस में कमी पूरे वैश्विक स्तर पर देखी गई थी। लोगों को लगा कि वायरस जो है धीरे-धीरे कमज़ोर पड़ रहा है, खत्म हो जाएगा, लेकिन फिर से इस दूसरी लहर में रांची, Jamshedpur, ये दो जगह ऐसे हैं, पूर्वी सिंहभूम और रांची, जहां पर संक्रमण के केसेस जो हैं वो लगातार निकलकर सामने आ रहे हैं। तो मुझे लगता है कि अगर, अगर लॉकडाउन की तरफ सरकार सोचेगी, शुरुआती तौर पे तो वीकेंड लॉकडाउन ही सोच पाएंगे, क्योंकि आर्थिक स्थिति को भी मजबूत बनाए रखना है, सरकार के राजस्व को भी ठीक-ठाक रखना है और साथ में जान को भी बचानी है। तो मुझे लगता है कि संक्रमण की चेन तोड़ने के लिए वीकेंड लॉकडाउन जो है एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, लेकिन इस, इन सब पर निगाह Alltime Public India की बनी रहेगी। जेपीएससी एग्जाम्स के बारे में लोग पूछ रहे हैं तो बिल्कुल एग्जाम्स होंगे, और जैक की परीक्षाओं के बारे में बोल रहे हैं तो अभी तक जैक की तरफ से एग्जाम्स होने के लिए जो तैयारियां हैं वो लगातार की जा रही है। इसका मतलब जैक माइंड बना चुका है कि एग्जाम्स जो है वो लेंगे। इससे जुड़ा हुआ अपडेट आगे आएगा, जरूर हम आप तक पहुंचाएंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, लेते हैं आपसे इजाजत, फिर मिलेंगे नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जोहार झारखंड, जय झारखंड।